CM के जिवाल और LG के बीच फिर छिड़ी रार अधिकारी पर एक्शन को लेकर शुरू हुआ वार पलट वार जीहां आपको बता दें कि राजधानी में एक बार फिर मुख्यमंत्री अर्विंद के जिवाल और उप्राजिपाल वीके सक्सेना के बीच रार छिड़ गई है इस बार रसा गसी एक अधिकारी पर की गई कारवाई को लेकर है इस मामले में मुख्यमंत्री कारेले की तरफ से दावा किया गया है कि CM की सहमति के बिना ही LG ने एक अधिकारी के खिलाफ अनुशाशनात्मत कारवाई कर दी CM आफिस के इस दावे के बाद अब LG दफ्तर की तरफ से सफाई जारी की गई है इसमें कहा गया है कि CM Office से जो दावे किये जा रहे हैं वह ब्रामक और आदे सच है LG सची वाले के एक अधिकारी ने कहा कि मुख्यमंत्री कारेले के अधिकारी बयानों के रूप में जूटे और ब्रामक बयानों को जारी किया जाना चौकाने वाला है CM दफ्तर के दावे के विपरीत अध्यदेश के प्रभाव में आने के बाद पोस्टिंग या ट्रांसफर से संबंदित एक भी फाईर LG सची वाले को नहीं मिली है LG दफ्तर के अधिकारी ने आगे कहा कि जहां तक किसी अधिकारी की निलंबन का मामला है प्राधिकरण किने कानून के मुताबिक इसकी विधिवत सिफारिश की थी इस बारे में CM NCCSA के अध्यक्ष के रूप में पूरी तरह से अवगत थे अधिकारी ने कहा कि इसके अलावा LG किसी भी मामले में पिछले और मौजुदा कानूनों की मुताबिक ही अनुशाशनात्मन प्राधिकारी भी है उन्होंने आगे कहा कि निलंबन के जिस मामले के बारे में बात की जा रही है वह नियमों के घोर उलंगन से सम्बंदित है इसमें लोगों को अनुची तलाब देने की कोशिश की गई है LG दफ्तर की तरफ से सवाल किये गए कि क्या CM ब्रिष्टचारियों को बचाने और ब्रिष्टचार को बड़ावाद देने की कोशिश कर रहे है बता दे की दिल्ली के मुख्यमंत्री और राष्ट्री राजधानी सिविल सेवा प्राधिकरण NCCSA के पदेन अध्यक्ष अर्विंत के जिवाल में 20 जून को प्राधिकरण की पहली बैठक बुलाई है अधिकारियों का कहना है कि प्राधिकरण एक अधिकारी के खिलाफ अनुशाष्टनात्म कारवई पर चर्चा कर सकता है हाला कि इस से पहले की NCCSA की पहली बैठक बुलाई जा सके ये इस पश्ट हो गया कि प्राधिकरण और कुछ नहीं बलकि एक मॉक बॉड़ी है क्योंकि सेवाओं से जुड़े कई प्रस्ताव CS द्वारा, CM और NCCSA को दरकिनार कर सीधे LG को भेजे जा रहे है फिलहाल आप इस खबर के बारे में क्या सोस्तों समझते हैं हमें कमेंट करके ज़रूर बताईए